पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र हुड्डा ने कहा कि nafe singh rathi ने सरकार से सुरक्षा मांगी थी और सरकार को उन्हें सुरक्षा देनी चाहिए थी। हुड्डा ने मामले में सीबीआई जांच की मांग की है।
इनेलो के प्रदेश अध्यक्ष nafe singh rathi की हत्या का मामला कांग्रेस की ओर से सदन में जोरदार तरीके से उठाया गया और सरकार से सीबीआई की जांच की मांग भी की। हालांकि अनिल विज ने, गृह मंत्री ने कांग्रेस की जो मांग है उसे माना और कहा है कि मामले की जांच जो है सीबीआई से करवाई जाएगी।
अरे ऊपर आऊंगा मैं, नहीं नहीं
हमारे साथ नेता प्रतिपक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा मौजूद हैं, बात करते हैं।
ना क्वेश्चन
सर, कांग्रेस ने जोरदार तरीके से मांग उठाई सीबीआई जांच की और गृह मंत्री ने आश्वासन भी दिया है कि कराई जाएगी, तो संतुष्ट हैं?
अरे सीबीआई जांच कराएंगे, अंदर जो जांच होनी चाहिए सीबीआई की जांच से हम संतुष्ट हैं, क्योंकि सीबीआई की जांच ही है जो ये बताएगी दूध का दूध पानी का पानी करेगी। क्यों बहुत सारे मुद्दे उठे हैं आज विधानसभा में, जैसे बहुत सारे साथियों ने उठाए और उनके जो, जिस पार्टी अध्यक्ष थे वो उनके एक विधानसभा के सदस्य, उनका अखबार बयान पढ़ा हमने कि भाई वो कई दिनों से उनको धमकियां मिल रही थी, सुरक्षा मांग रहे थे, हर लेवल पे उन्होंने कहा, लेकिन सुरक्षा नहीं दी गई। किस किस से मांगी, क्यों नहीं दी गई, क्या ये पॉलिटिकल मर्डर है या और कोई कारण है, ये सीबीआई की जांच द्वारा पता लग जाएगा। दूध का दूध पानी पानी हो जाए।
जब जब आपकी ओर से कहा गया कि प्रदेश में लगातार अपराध बढ़ रहा है तो वो उन्होंने पुराने आंकड़े भी पढ़कर सुनाना शुरू कर दिए कि पिछली सरकार में ज़्यादा अपराध था।
पुराने, पुराने आंकड़े पर दिए आपके पड़ेंगे ना, मैं बताऊंगा ना, एनसीआरबी का डेटा दूंगा आपको, ऊपर आऊंगा जो बता दूंगा।
तो इसके अलावा आप
क्योंकि हमारा प्रदेश किस किस अपराध में किस स्थान पे खड़ा है, रैंकिंग इन द कंट्री.
जी, और इसी मामले के बीच में किसान आंदोलन का जिक्र भी किया गया कि पुलिस ने, पुलिस को वहां लगाया गया है और सुरक्षा व्यवस्था जो प्रदेश की है वो उससे खराब हो रही है। सहमत है इस बात से?
देखिए, सुरक्षा, जहाँ तक सुरक्षा का सवाल है, कानून व्यवस्था का है, ये तो पहले ही ठप हो चुकी है, दिवाला पिट चुका है पहले ही।
जी, आखिरी सवाल है कि अब nafe singh rathi का जो परिवार है, हालांकि वो भी डर के माहौल में जी रहे हैं, उन्होंने भी कहा है कि, कि हमें भी सुरक्षा दी जाए, तो इस बात को भी आप उठाएंगे?
देनी चाहिए, देनी चाहिए, उठाई कहाँ उठाया तो।
तो ये थे पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा, जिन्होंने nafe singh rathi की जो हत्या हुई है उसको लेकर कहा कि सीबीआई जांच एकमात्र ऐसा रास्ता है जिसके द्वारा इस मामले की सारी परतें खुल सकती हैं और असली दोषी जो है वो सामने आ सकते हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि हरियाणा में अपराध का जो ग्राफ लगातार बढ़ रहा है और सीआरपी के आंकड़े जो हैं वो भी इसको लेकर सरकार के सामने पेश करेंगे। वीडियो जर्नलिस्ट राहुल दीमान के साथ विजय राणा जी, मीडिया, चंडीगढ़।